वेलकम तो स्नेया नलूरा किचन और आज हम बनाने जा रहे हैं कच्छे आम की सबजी तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले हम लेंगे इसके लिए कच्छे आम और इने छोटे-छोटे काट लेंगे अब हम लेंगे एक पैन और इसमें डालेंगे मस्टर्ड ओईल और इसको अच्छे से गरम कर लेंगे फिर इसमें डालेंगे हींग और लेंगे मेथी और हम डाल देंगे इसमें कुटा हुआ धनिया और फिर डाल देंगे एक चमछ नमग, और डालेंगे साथ में हल्दी और ये सॉव, अब इसको अच्छे से हम मेक्स कर लेंगे, और अब जो हमारे पास कटे हुए हमने आम थे, वो इसमें हम डाल देंगे, कटे हुए आम डालके थोड़ा सा mix कर लेंगे मसाला सारा अच्छे से और इसमें डालने के हम लाल मेच लाल मेच भी mix कर लेंगे आप पानी डालेंगे एक से डेट गलास पानी डलेगा इतने मैंगो में और इसको पकनी के लिए रख देंगे हम 10 मिनिट के लिए बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे चलाते रहेंगे वैसे यह लगेगा नहीं नीचे पर फिर भी हम इसको चला लेंगे इसको चेक कर लेंगे कि गल गए है हमारे आम अब हम इसमें शक्कर डालेंगे आप गुड भी डाल सकते हैं पीस के और आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं मैंने इसमें शक्कर डाला है बस अब दो मिनिट अच्छे से पहले शक्कर को मिलाएंगे और दो मिनिट के लिए और पकाएंगे रखके पका लेंगे अब देखो हमारी ये कच्छे आम की सबजी बनकर त्यार हो गई है अब आप इसको सर्व कर सकते हो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करना शेर करना कमेंट करना और हाँ अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिस्केशन बेल भी प्रेस करना थैंक यू सो मच बाइबाई